तो भाई यहाँ पर मैंने एक डीसी मोटर ले रखा है जो कि डीसी गियर मोटर है, ठीक है। और इसके अंदर एक वाटर पंप है जो कि पानी को इसके अंदर से खींचेगा और ऊपर से पानी को बहुत ही प्रेशर से क्या करेगा, ऊपर से डालेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक प्राइमर लगाना होगा, एक प्रोपेलर यहाँ पर लगाना होगा। तो यह मैंने एक पीवीसी पाइप को काट के बनाया हुआ है, ठीक है, कुछ इस तरीके से, जहाँ पर जब पानी इसके ऊपर गिरेगा तो ये क्या होगा, ये घूमने लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक व्हील को यूज किया है, व्हील के ऊपर मैंने कुछ इस तरीके से पीवीसी को काट के मैंने इसको बना लिया है। और जिसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो कि आपका मोटर है यहाँ पर हम इसको फिट करने वाले हैं। यहाँ पर ये जो पाइप है तो इसके ज़रिए हम पानी को प्रेशर के साथ हम अंदर डालेंगे, ठीक है। इसके ऊपर हम डालेंगे तभी जाके ये क्या होगा, यहाँ पर घूमने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने गियर मोटर इसलिए यूज किया है ताकि ये जब धीरे से, जब ये स्लो स्पीड में यहाँ पर घूमे, जब ये लो आरपीएम में यहाँ पर घूमे तो मोटर जो है आपका हाई आरपीएम में घूमना चाहिए, तभी जाके यहाँ से आपको हाई वोल्टेज आउटपुट मिल सकता है। और यहाँ पर हमने एक एक्स्ट्रा पाइप भी इस्तेमाल किया है ताकि अगर आपको टंकी खाली करना हो तो उसी वक्त ये आपका काम में आएगा। दोस्तों ये जो project है ये एक साइंस एग्जीबिशन के लिए मैं बना रहा हूँ, तो सोचे कि आपके साथ भी थोड़ा ज्ञान जो शेयर कर लिया जाए ताकि आपको भी अगर बनाना है कहो थोड़ा हेल्प आपको मिल जाए, ठीक है। और यहाँ पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं एक वोल्टेज सेंसिंग सर्किट, जो कि ये सेंस करेगा कि इसका आउटपुट पर कितना वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। उसके साथ साथ हम यहाँ पर एक इन्वर्टर का भी इस्तेमाल करने वाले हैं, जो कि एक इन्वर्टर सर्किट है, जो कि क्या करेगा, 12 वोल्ट डीसी को 12 वोल्ट एसी में यहाँ पर कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो वोल्टेज आउटपुट आएगा, यहाँ पर हमने एक रेक्टिफायर भी इस्तेमाल कर रखा है जो कि ब्रिज रेक्टिफायर। तो यहाँ से आने के बाद वो यहाँ पर क्या होगा, प्योर डीसी में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर इसके आउटपुट कोई एसी आ रहा होगा तो यहाँ से वो प्योर एसी डीसी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करने वाला हूँ, क्योंकि हम यहाँ पर जो इन्वर्टर यूज कर रहे हैं ये आपका 12 वोल्ट डीसी को 12 वोल्ट एसी में कन्वर्ट करेगा, लेकिन ये जो ट्रांसफार्मर है ये आपका 12 वोल्ट एसी को 220 वोल्ट एसी में कन्वर्ट करने वाला है। ठीक है, अब हम इसको पूरा कंप्लीट करते हैं और इसका कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको टेस्ट भी करने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो कि project है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे सर्किट लगा हुआ है। तो मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ कि हर एक सर्किट का काम क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मेन एस एम पी सर्किट है। यहाँ पर हमने एस एम पी क्यों इस्तेमाल किया हुआ है, क्योंकि इसके अंदर हमने ये जो टंकी है इसके अंदर हमने एक समर्शियल पंप का इस्तेमाल कर रखा है, तो उसको पावर सप्लाई देने के लिए हमने ये एस एम पी सर्किट का हमने इस्तेमाल यहाँ पर कर रखा है, ठीक है। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि समर्शियल पंप का काम क्या है। दोस्तों जो मोटर को घुमाने के लिए हमें यहाँ पर हाई प्रेशर की वाटर की जरूरत होगा, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर पानी डालेंगे तो यहाँ पर हाई प्रेशर क्रिएट नहीं होगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर समर्सिबल पंप का इस्तेमाल कर रखा है। और यहाँ पर मैंने इसको 12 वोल्ट का पावर सप्लाई दे रखा है, जिसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पर एक हाई प्रेशर में पानी जो है गिरेगा किसके ऊपर, प्राइम ओवर के ऊपर, ठीक है, जो कि प्रोपेलर लगा हुआ है उसके ऊपर पानी गिरेगा, ओके।
और यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर है और ये एक आपका इन्वर्टर सर्किट है, यानी कि यहाँ से जो भी पावर जनरेट होगा वो चाहे एसी हो या फिर डीसी हो, तो वो आगे कहाँ पर, यहाँ पर एक फिल्टर सर्किट लगा हुआ है, ठीक है। तो अगर यहाँ से कोई भी एसी आता है तो ये जो रेक्टिफायर लगा हुआ है वो उसको डीसी कर लेगा। डीसी करने के बाद ये भेजेगा कहाँ पर, इन्वर्टर पर, ठीक है। और इन्वर्टर जो कि ये सर्किट है ये क्या करेगा, 12 वोल्ट डीसी को 12 वोल्ट एसी में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद ये आएगा ट्रांसफार्मर पर जो कि 12 वोल्ट एसी को 220 वोल्ट एसी में कन्वर्ट कर देगा। तो इसके बाद ये आएगा पावर सप्लाई इस वाले सर्किट में, ये देखेगा कि ये जो सर्किट हमने बनाया हुआ है, एक मॉसफेट, ट्रांजिस्टर और एक जेनो डायोड, एक पीएफ को मिला करके ये सेंस करेगा कि आपका जो कि आउटपुट सप्लाई है वो कितना है। अगर 200 या फिर 150 से कम होगा तो ये जो कि बल्ब है जो कि लोड है इसको एक्टिवेट नहीं करेगा। अगर 150 180 से अगर ऊपर है तो ये लोड को एक्टिवेट करवा देगा, ठीक है। ये इसके अंदर जो कि समर्शियल पंप है ये भी एक्टिवेट हो चुका है, तो इसके अंदर कोई पानी नहीं है, जिसकी वजह से पानी ना तो ऊपर आ रहा है और जिसकी वजह से ये जो मोटर है नहीं घूम रहा है, ठीक है। और यहाँ पर कोई भी जो बिजली पैदा नहीं हो रहा है। अभी हम क्या करते हैं कि इसके अंदर हम पानी डालते हैं। जैसे इसके अंदर मैंने पानी डाला तो जो समर्शियल पंप की वजह से पानी पाइप के जरिए ऊपर आ रहा है और ऊपर से जो प्रोपेलर है उसके ऊपर पानी गिर रहा है, जिसकी वजह से जो मोटर यहाँ पर घूम रहा है, ठीक है। और यहाँ से जो कि बिजली पैदा हो रहा है वो आ रहा है इस सर्किट में, फिर इन्वर्टर में, और यहाँ पर आपका पावर जो है 12 वोल्ट जो कि डीसी था वो यहाँ पर 220 वोल्ट एसी में यहाँ पर कन्वर्ट जो है हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर आप ज़्यादा बड़ा लोड नहीं ले सकते हो, पर मैंने एक जीरो वोल्ट का बल्ब का इस्तेमाल कर रखा है, क्योंकि यहाँ पर आप ज़्यादा लोड का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, क्योंकि हमने यहाँ पर मोटर भी छोटा ले रखा है और जो इन्वर्टर सर्किट है जो ट्रांसफार्मर ये भी यहाँ पर छोटा है, तो जिसकी वजह से आपको लोड जो है बस एक जीरो वाट का बल्ब यहाँ पर आप जला सकते हो, ठीक है। तो अगर।